हेलो दोस्तों, Vashikaran Ke totke चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूं, नींबू में कील गाड़ते ही दुश्मन का खात्मा। हाँ दोस्तों, नींबू में कील गाड़ते ही अपने दुश्मन का खात्मा कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे चैनल पर यदि आप नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली आपको वीडियो मिलती रहे। तो दोस्तों, आज के समय में दुश्मनों की कभी कमी नहीं रहती, आखिरकार दुश्मन चलते रास्ते में भी बन जाते हैं, दुश्मन पड़ोस में भी बन जाते हैं, कभी पैसों के लेन देन में, कभी औरतों के जुल्म करते हैं। तो दोस्तों, आज का यह वीडियो और आज का यह टोटका बहुत पुराना टोटका है। यह मारण प्रयोग तांत्रिक अघोरी भी यह प्रयोग करते आ रहे हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, एक आपको नींबू लेना होगा, जिसके ऊपर स्केच पेन से उसका नाम लें, नाम लिख दें, और एक आपको कील लेनी होगी, जो कि कील इसके आर पार थोड़ी सी बड़ी हो, और एक आपको स्केच पेन से अपने दुश्मन का नाम लिखना होगा। तो दोस्तों, आपने अपने दुश्मन को यदि खत्म करना चाहते हैं तो यह उपाय टोटका बहुत आसान टोटका है। इस उपाय से अपने दुश्मन को पागल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप अपने दुश्मन के ऊपर ये प्रयोग करते हैं तो आप यह शनिवार के दिन ही और रात के 12 बजे ही करें। तो दोस्तों, आपको एक नींबू लेना होगा, उसकी फोटो को इस प्रकार से 7 बार उसके ऊपर से घुमा दें। तो दोस्तों, नींबू पर भी नाम लिख दें और फोटो के ऊपर इस प्रकार से रख दें। और दोस्तों, एक नाम लेना होगा आपको, एक मंत्र का आपको जाप करना होगा यह क्रिया करते समय। ओम क्रीम क्रीम नाम की जगह पर उस दुश्मन का नाम लेना होगा और चामुंडाए नमः, ओम क्रीम क्रीम नाम लेकर चामुंडाए नमः। तो दोस्तों, यह इस प्रकार से कील आर पार कर दें, इससे आपका दुश्मन खत्म हो जाएगा, इससे दुश्मन आपका बर्बाद हो जाएगा, खून की उल्टियां करने लग जाएगा। तो दोस्तों, यह प्रयोग बहुत आसान तरीके से आप कर सकते हैं। इस नींबू को ले जाकर किसी भी पीपल के पेड़ पर कील को पेड़ में गाड़ दे। तो दोस्तों इस उपाय से आपका दुश्मन खत्म हो जाएगा, खुश दुश्मन बीमार हो जाएगा यह टोटका उपाय करने से। दोस्तों और दोस्तों इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें जिससे आने वाली आपको वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।